दोस्तों, आज मैं आपको आपके Samsung डिवाइस के कुछ कैमरा के सेटिंग्स हैं, कैमरा जो आपका होता है इसकी कुछ सेटिंग्स है जो आपको यहाँ पे शो नहीं होती है, लेकिन ये जो सेटिंग्स हैं बिल्कुल अलग रहती हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जितनी भी सेटिंग्स हैं ना आपको ये सब शो होती हैं, लेकिन कुछ सेटिंग्स जो हैं यहाँ पे आपको शो नहीं होती हैं। और वो सेटिंग्स आप कैसे असिस्ट करेंगे, कहाँ से आप निकालेंगे इन सेटिंग्स को, ऐसी एडवांस सेटिंग को, तो आज का वीडियो में आपने मेरा पूरा यहाँ पर ध्यान से देखना है। और दोस्तों ये जो सेटिंग्स हैं, ये जो चीज़ है, ये उन्हीं डिवाइसेस में वर्क करेगी जिनमें 5.1 का अपडेट यहाँ पे आ चुका है, मतलब कि 5.1 से अपग्रेडेड डिवाइस है। और मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कौन सी अपडेट कब आई थी और कुछ किस अपडेट आने के बाद ये फीचर जो है नए ऐड हुए हैं, वो भी बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो यहाँ पे शुरू करते हैं। तो बेसिकली सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें Camera Assistant यहाँ पे डाउनलोड करना होगा, ठीक है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। फिलहाल आप देखिए कि सेटिंग्स क्या है, ठीक है। Camera Assistant को हम यहाँ पे ऑन कर देते हैं। Camera Assistant जैसे ही ओपन हुआ तो सारी सेटिंग्स यहाँ पे शो हो गई। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये जितनी भी सेटिंग्स हैं ये आपको जो है कैमरा के अंदर देखने को नहीं मिलती हैं। तो अब मैं ये आपको चीज़ दिखाने वाला हूँ। तो कैमरा में मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा, फिर आई वाले बटन पे यहाँ पे मैं क्लिक करने वाला हूँ, फिर नीचे को स्क्रॉल करूँगा, फिर ऐप डिटेल इंस्टॉल में जाऊँगा। यहाँ पे यहाँ पे जाने के बाद अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे इसको मैं ज़्यादा कर लेता हूँ। Support version one U I five point one और हायर, मतलब one U I five point one होना चाहिए या फिर इससे ऊंचा वर्जन यहाँ पे आपका होना चाहिए। सपोर्टेड मॉडल के नेम भी यहाँ पे आ गए हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो ये अपडेट आई थी वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ किस अपडेट आने के बाद जो है ये आपके मोबाइल में शो होगा। तो यहाँ पे सारा नीचे लिखा हुआ है need software update after June, need software update after April, ठीक है। तो ये अप्रैल के बाद अभी तक कोई भी इसके ऊपर चेंजेस नहीं आए हैं। तो अगर लास्ट अपडेट आपका अप्रैल वाला आया है तो आपके डिवाइस में ये वर्क करेगा, ठीक है। तो सेटिंग्स कौन सी है मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। पहले आता है पिक्चर सॉफ्टनिंग, मतलब कि अब आप जो है जैसे कि हाई कर दूंगा ना, आप कोई भी अपनी पिक्चर लेंगे या फिर सेल्फी लेंगे तो पहले क्या होता था, आपके पूरी डिटेल के साथ आपका फेस आता था, मतलब कि आपके फेस में कोई दाग धब्बे हैं वो आपको दिखाई देते हैं। लेकिन इसको हाई करने के बाद आपके फेस में दाग धब्बे जो दाग धब्बे सॉरी धब्बे जो हैं वो शो नहीं होंगे, ठीक है। ऑटो लेंस स्विचिंग, आपका जो है लेंस जो है वो ऑटोमेटिकली जो है शिफ्ट करेगा, जैसे कि आपके ऑप्शन नहीं दिया था, लेकिन इसको ऑन करने का जो लेंस जो ऑटोमेटिक जो है शिफ्ट करेगा, जूम करेगा, कम ज़्यादा कर लेगा, ठीक है। लाइट अपने हिसाब से जो है वो एडजस्ट करेगा। क्विक टैप शटर, ठीक है, क्विक टैप शटर का ऑप्शन तो आपके डिवाइस में रहता है, लेकिन इसको ऑन ऑफ करने का फीचर यहाँ पे देख दे, मिल गया यहाँ पे, जैसे कि इसको हम ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं टैप शटर वाले ऑप्शन को, ठीक है। कैप्चर स्पीड, कैप्चर स्पीड जो है यहाँ पे आप इसको बैलेंस स्पीड कर, कर सकते हैं, प्रायोरिटीज़ स्पीड भी कर सकते हैं। तो अगर आप बैलेंस एंड स्पीड एंड क्वालिटी ये रखना चाहते हैं तो ये आप ये वाला ऑप्शन भी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। जैसे कि एक एक फीचर जैसे क्विक टैप एंड शटर वाला मैंने आपको बताया, मैं इसको जब ऑफ कर दूंगा ना, फॉर एग्जांपल मैंने इसको ऑफ कर दिया, मैं अपना कैमरा यहाँ पे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद जो है मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, स्लाइड करूँगा तो यहाँ पे फ़ोटो नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं स्लाइड करूँगा तो यहाँ पे फ़ोटो नहीं आएगा। लेकिन जब जो है यहाँ पे इस ऑप्शन को यहाँ पे मैं ऑन कर दूँगा ना, यहाँ से मैंने ऑन कर दिया तो यहाँ पर जो है आपको ये फीचर यहाँ पर शटर वाला ऑप्शन जैसे को देखने को मिल जाता है, जो बार बार यहाँ पर फ़ोटोज़ क्लिक हो रही हैं। जैसे कि ऊपर की तरफ करेंगे तो नीचे की साइड की करेंगे, जहाँ भी आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आप फ़ोटो के ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हो आ गया, मतलब कि क्विक शटर वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे आ गया। उसके बाद जो है जैसे कि मैं ये वाला ऑप्शन जो है नीचे video record recording in photo mode, ठीक है, तो ये ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अभी ये ऑफ है, चलो हम ऑफ करते हैं, फिर मैं अपना कैमरा यहाँ पे ओपन करता हूँ। कैमरा ओपन करना है, शटर का ऑप्शन जो है यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा ना, क्लिक करने के बाद जो आपकी फ़ोटो आएगी लेकिन ये वीडियो रिकॉर्ड नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे आप इस ऑप्शन को यहाँ पे ऑन भी कर सकते हैं या फिर ऑन है तो इसे ऑफ भी कर सकते हैं। चलिए हम इसे ऑन करते हैं, फिर कैमरे वाले ऑप्शन यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करूँगा ना, क्लिक करते ऊपर की तरफ करूँगा तो मेरा यहाँ पे रिकॉर्डिंग्स चालू हो जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग जो है यहाँ पे चालू हो गई। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे आप ऊपर से आके इसे लॉक भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लॉक कर दूंगा, वीडियो आपकी यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग जो आपकी यहाँ पे चालू हो जाएगी डायरेक्ट, ठीक है। आपको वीडियो वाले ऑप्शन में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद जो है यहाँ पे और भी ऑप्शन देखने को मिलते हैं, टाइमर मल्टी फोटो ऑप्शन का ऑप्शन मिल जाता है, कितना रखना चाहते हैं, थ्री फोर फाइव, ठीक है, थ्री फाइव सेवन, कितना मल्टी फोटो ऑप्शन कितना आप रखना चाहते हैं, तो आपको ये भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मतलब कि आप समझे नहीं, कैमरा टाइम आउट का मतलब ये है कि जैसे कि ये कैमरा टाइम आउट का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है। मतलब कि आप जैसे कि आप आइडल मोड पे कैमरा ऑन करके रखा हो ना, तो आप 10 मिनट तक भी अपने कैमरा टाइम आउट मोड को जो है रख सकते हैं। मतलब कि 10 मिनट तक अपना कैमरे को आइडल मोड में यहाँ पे रख सकते हैं, या फिर एक मिनट में, तो एक मिनट बाद जो आपका कैमरा ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। या फिर टू मिनट रखना चाहते हैं आइडल मोड में, मतलब ना ही आप कोई फोटो क्लिक कर रहे हैं ना ही कोई वीडियो क्लिक कर रहे हैं, आपका कैमरा ऑन है, तो टाइम आप टाइम आउट को आप यहाँ पे कम ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हैं। फिर लास्ट ये वाला ऑप्शन आता है डीम स्क्रीन वाइल रिकॉर्डिंग, ये ऑप्शन बहुत प्यारा है। मतलब कि जब आप रिकॉर्डिंग करेंगे ना तो वो डीम स्क्रीन पे रिकॉर्डिंग होगी, आपकी बैटरी ज़्यादा चलेगी, ठीक है। ये ऑप्शन भी आप मिल सकते हैं यहाँ पे। After one minute, after two minute आप टाइम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो आफ्टर वन मिनट हम कर लेते हैं। उसके बाद जो डीम लाइट में आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग होती रहेगी और आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा चलेगी, क्योंकि कैमरा जब ऑन करते हैं ना तो आपकी फ़ोन की बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन होती है, ठीक है। फिर लास्ट ऑप्शन है clean preview on H D M I display. तो जब आप अपने फ़ोन को कास्ट करते हैं किसी चीज़ के साथ, जो है कास्ट करते हैं, स्क्रीन के साथ कास्ट करते हैं या मोबाइल के साथ या फिर लैपटॉप के साथ, तो ये ऑप्शन जो है जब आप हम अपना कैमरा ऑन करेंगे ना, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे कैमरा ऑन करेंगे तो यहाँ पे कास्ट करेंगे तो ये चीज़ें आपको दिखाई नहीं देगी, ओनली आपका कैमरा ही ऑन रहेगा, बाकी आपका जो ये जितने भी ऑप्शन है ये सभी हाइड हो जाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ सेटिंग्स थी जो कि आपके कैमरा की, जो कि आपको कैमरा में नहीं देखने को मिलती हैं। बाकी आप यूज़ करेंगे तो आपको बेहतर तरीके से समझ आएगा। बाकी आज का वीडियो को कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिएगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।